हलो दोस्तूं क्या हाल है तारिक आज 8 माई 2024 दिन बुद्वार हिंदी तिथी वेसाक अमावश्या और आई ये बात करते हैं आज के मुख्य समाचार में देशवर की तमाम बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं देखे आज के दिन को वर्ड रेड क्रोस डे के रूप में मनाये चाता हैं क्या है इसके पीछे वज़य डिटेल आप देख सकते हैं और आज वेसाक मैने की अमावश्या भी बहुत ही खास हैं इस दिन सनांदान और पीपल की पूजा की परमपरा हैं मानियता है कि इससे पितर सब भी देखी गई वोटिंग के दोरान और लोकसोबा चुनाओ के इस तीसरे चरण में देश की कई बड़ी दिगज हस्तियों ने भी अपना वोट डाला जैसे ग्रिया मंतरी अमित साहर डिमपल यादव समेत कई दिगजों की किस्मत EVM में केद हुई और देश के प्रदा भावक हुए प्रदान मंतरी और देखे कुछ राज्जू में चुनाओ के आलात महरास्ट्रों में लोकसोबा चुनाओ के तीसरे चरण के मददान के बीच एक सक्सने EVM में ही आग लगा दी उत्रबरदेश में 10 सीटों पर 27 प्रदिशयत मददान हुआ हंगामे के बीच सं सामने आरें कि पिछले तीन सालू में सुद्ध गरेलू बचत 9 लाग करोड रुपे गठी हमारे देश में हाउसोल्ड सेविंग में गिराउट आई हैं और परिवारूं का लोन भी दुगुना हुआ यानि कि हमारे देश में महंगाई काफी ज्यादा बड़ी हैं और बीते कि खिलोना निद्यात में गिरावर दर्ज हुई और अब खिलोना इंडस्ट्री ने सरकार से मदद भी मागी हैं और खबरां पेटीम में दो और रिजाइन हुए पाच तीमाही में पहली मार रिपोर्ट में ये बड़ा खुलासा सामने आया और देखे बड़ी खबर जम्मु कस्मिर के कुलगाम में सुरक्षा बलूं की बड़ी कारिवाई 10 लाग के इनामी आतंकी को धेर किया कुल दो आतंकियों को धेर किया हमारी भारती सेना के जवानों ने लशकर कमांडर बासिक दार भी मारा गया पिछले दो-तीन दिनों से ये मुटभेट चल रही है और खबर है चीन पर नकेल कसने के लिए तैयार है भारत नो सेना की दक्षिर चीन सागर में पूर्वी बेड़े की तेनाती हुई तीन जहाज पहुंचे सिंगापूर वही पोलिटिक से बड़ी कबर देखिए हरियाना में BJP सरकार पर संकट चाया तीन निर्दली विदायकों ने अपना समर्थन वापस ले लिया है अब हरियाना सरकार से ये तीन विदायक समर्थन लेने के बाद सरकार अल्पमत में आई अलांकि संकट में नहीं है अभी दो मैने पहले हरियाना सरकार ने फ्लो टेस्ट पास किया था। कलकता हाई कोट की तरब से 25 जार सिक्सकों की नियोकतियां रद करने का आदेश दिया था लेकिन सुप्रिम कोट ने इस आदेश पर रोक लगा दिया है। अलांकि सुप्रिम कोट ने एक सर्थ रखी कि मुक्यमत्री अर्विंद केजरिवाल सरकारी काम में दखल नहीं देंगे। जमानत को लेकर 9 माई को अगली सुनवाई होगी। और वहीं देखे सुप्रिम कोट ने एक और बड़ा आदेश दिया सरकार को कहा कि सुनिश्चित करें कि निर्दोस और फिछले समुदाई के वेक्तियों का राम हिस्ट्री सीट में सामिल ना हो। चले अगली बड़ी खबर देखिए। प्रतिशत बड़ा दिया हैं। जो डेथ ग्रेजूटी के अधिक्तम सीमा 20 लाक रुपे थी उसे बड़ा कर 25 लाक रुपे कर दिया हैं। इसी साल 1 जनवरी दोजार चोबी से ही यह आदेश लागू माना जाएगा। रहे थे तकरिबन 30 लाक फोन, कनेक्शन भी बंद किये हैं। सरकार के संचार साथी पोटल द्वारा इजान करी दी गई। के भाव में तेजी आएं, किसानों का मुनाफा बढ़ने वाला हैं। 125 लुपे बोनस समेट 24 लुपे प्रति क्विंटल के हिसाब से MSP पर गेहूं के खरिदारी अभी हो रही है। चलिए, डिजिटल पेमेंट से जुड़ी अगली खबर देखिए, दुनिया में बज़रा है UPI का डंका, 6 महिने के अंदर आप गाना में भी कर सकेंगे UPI का इस्तेमाल। भारत और गाना दोनों देशों के बीच फंड ट्रांसपर की स्विदा सुरू हो जाएगी 6 महिनों के अंदर अंदर। सुप्रिम कोट ने कहा कि प्रोडक्ट का विज्यापन करने वालों को जिम्मेदारी लेना पड़ेगा। चिका पर भी सुनवाई होगी। चलिए विज्यान से जुड़ी अगली अच्छी खबर देखिए विज्यानिकों को उपलब्दी मिली। और मेडिकल साइन्स से जुड़ी कुछ और खबरे देखिए आप चीवित जीवानों से बने टीबी, टीके का इंसानों पर पहला परिक्षन सफल रहा। सुरक्षा और एंटीबोडी दोनों मिली हैं और उम्मीद है अब टीबी का इलाज जल्द ही और सस्ता मिल पाएगा और टीबी जड़ से खत्म हो पाएगी। पर वाकई में सरकार को ध्यान देना चाहिएं। के अकाउंट में ये पेसे डाले जाएंगे, आदिवासी दलितों को भी बनाएंगे लखपती। इधर पीम मोदी ने भी कहा कि कोंग्रेस के नेता कसाब को निर्दोस बता रहे हैं। पाकिस्तान इनका समर्थन करता है, चार जून के बाद इनका जंडा उठाने वाला भी नहीं मिलेगा। और वहीं दोस्तों लोकसबा चुनाओं 2024 से जुड़ी कुछ और कबरे देखें आप। फेसले को ही पलटने की, फिराक मेह राहूल गांदी इसी पर तंच कस्ते विए पीम मोदी ने ये कहा। और बड़ी खबरारी करनाटक स्केंडल मामले पर भी पहली बार बोले मोदी, पीम ने कहा कि प्रजुवल जेसूं के लिए जीरो टोलरेंस नीती हैं। उसे देश चोड़ने की इजाज़त करनाटक सरकार ने दिये हैं। इस ने लाठी चार्ज किया, हातरस अलिगर समित का इजिलो में चुनाओ का बहिसकार भी किया गया। इलाबाद हाइकोट ने भी यूपी सरकार पर लगाया 20,000 रुपे का जुर्मना गुंडा एक्ट से जुड़े मामले पर ये बड़ा फिसला सुनाया। और खबर हैं कॉंग्रेस चोड़ने के बाद भाज़मा में सामिल हुई रादिका खेडा, एक एक्टर ने भी भाज़मा की सदश्यता ली। इरा मंडी स्टार, एक्टर सेखर सुमन भी बीजेपी में सामिल हुए हैं। और देखे सोसल मीडिया पर पीम मोदी के बाद अब ममता बनरजी का भी एक एनिमेटेड डांस वीडियो वाइरल हो रहा हां। पीम ने तो अपने वीडियो को लेकर कहा था कि इसे देखकर मजा आया, इनोवेशन है, लेकिन बंगाल पुलिस ने इस मीम शेयर करने वाले को एक लीगल नोटीस भी बेज दिया है। चलिए अगले बड़ी खबर देखिए दिल्ले हाइकोट का बड़ा फैसला, इंसूरेंस कंपनी पर 50,000 रुबी का जूर्म न लगाया, फर्म ने केंसर पेशेंट को 11,000,000 क्लेम देने से इंकार कर दिया था। पर पेड उखड गे, रेलवे सेवाओं पर भी असर पड़ा, 10 माई तक खराब मोसम का आलड जारी किया, अब मोसम विभाग ने। के दोरान, देश में किनकिन राजियों में बारिस हो सकती है, ये पूरी लिस्ट भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, चलिए सराफा बाजार पर नजर डाले दोस्तूं, तो देखिया आज सोने चांदी की कीमतों में गिराओट हुई है, चांदी हलांकी महगी हुई है, सोन अगे बढ़ते हैं खबरों में, देखिये शेयर बाजार की सबसे बड़ी खबर, अठार माई को सनिवार और चुट्टी होने की बावजूत भी शेयर बाजार खुलेगा, क्योंकि सनिवार को दो स्पेशल ट्रेडिंग सेशन आयो जित होंगे, प्राइमेरी सिस्टम फेल ह तो क्या किया जाएगा, इस बाद की टेस्टिंग करेगा सेबी, और इसलिए अठार माई शनिवार को लाइव ट्रेडिंग के लिए बाजार खुलेंगे, डिजास्टर रीकवरी साइट की टेस्टिंग की जाएगी, और वहीं स्टोक मार्केट के हालाद भी देखिया, आप इस प्रस्ताओं को खारिस कर दिया, और इसलिए शेर माजार में फिलाल तो ट्रेडिंग के समय में बड़ोतरी नहीं होगी, नेशनल स्टोक एक्षेंज की तरब से शेबी को एक प्रस्ताओं में ये बात लिखी थी, कि फ्यूचर एंड ओप्शन्स वगेरा का समय बढ़ा और कुछ कमपनियों के अपडेर देखिया, अडानी ग्रीन एनरजी स्रेलंका में दो विंड पावर स्टेशन बनाएगी, 20 साल के लिए पावर परचेज अग्रिमेंट पर साइन किया, 367 करोड का निविश करेगी कमपनी, और खबर है जीओ, एटेल और वोड़ाफन याने स्पेक्ट्रम निलामी के लिए आविदन किया, आठ बेंड के लिए 96,317 करोड बेस प्राइस है, डोट यानि डिपार्टमेंट ओप टेली कमिरिकेशन को 10,000 करोड मिलने की उम्बीद है, बेंकिंग सेक्टर से भी बड़ी कबर देखिया, IDBI बेंक को लगबग 3 और रिलाइस कम्पनी के स्टोक पर खबर आरे की 200 से चूट कर अभी 105 के भाव पर चलना रिलाइस का शेर, लेकिन अब निवेशक खरीद सकते हैं इसे चाहे तो क्यूंकि 228 रुबे तक भाव पर जा सकता है, मार्केट एक्सपर्ट ने ये टार्गेट दिया है, ओके और च समय 10 भरतियों से 7 दिन में आवेदन वापस ले सकेंगे, 14 माई के बाद एक्शन लिया जाएगा, और राजस्तान में फोरेस्ट को भी जल्द ही मिलेगा नया होफ, 15 माई तक होगी स्क्रीनिंग, अरी जीत सबसे प्रबल दावेदार है, हना और वहीं देखिये, फोन पर प पड़ाई का नुक्षान होता है, क्लास में बेटे-बेटे-फोन चलाते देखते रहते एक टीचर, तो राजस्तान सरकार के शिक्षामत्री के इस फेसले का भी स्वागत किया गया, हना और मैं देखिये, मन्रे का सरमिकूं के लिए एक नया आदेश, प्रतेक पंचायत में पांसो सरमिकूं को देना होगा रोजगार, टार्गेट पूरा नहीं होने पर कारिवाई भी होगी, राजस्तान में ये भी एक नया आदेश जारी हुआ, हना, चलिए खबर आ रही है, उत्तरपरदेश में योन सोसन मामले में ब्रिज बुशन केश पर बड़ा फेसला दस म मिलता रहेगा, स्रिलंका सरकार की तरब से ये बड़ा एलान किया गया है, और खबर है मोरिसेस खाएगा भारत का चावल, 11 महिने के बाद मोरिसेस में चावल एक्सपोर्ट पर लगा प्रतिबंद भारत सरकार ने हटा दिया है, और अब भारत के द्वारा मोरिसेस को 14,000 ट खारिज की जवानाती आचिका, और राजस्तान में देखे दोस्तों, एक अनो का मामला देखा गया, एक महिला ने एक साथ 4 बच्चों को जन्म दिया, साधी के 6 साल बाद गर में गुजी किलकारी, 6 साल तक कोई बच्चाई नहीं हुआ, हुआ तो एक साथ 4 बच्चे, वाह देखे बगवान की किरिप आए, राजस्तान जोदपूर के उम्मेद राजकी अस्पताल में, जेसल मेर की एक महिला ने चार नवजात बच्चों को जन्म दिया है, और चारू सिस्वों में दो लड़के और दो लड़किया है, अभी हाली में आपको पताओगा, बीहार में अभी एक एसा मामला देखा गया है, जिसमें महिला ने एक साथ पाँच बेटियों को जन्म दिया, सभी नवजात स्वस्त हैं, चले अगली खबर देखे, देश में बढ़ रही हैं, गोस्ट सोपिंग मोल की संख्या, साल 2023 में ही बढ़कर 64 पहुचा आगड़ा, गोस्ट सो अरियाना राजी में खुसकबरी, अब इस जिले में स्कुलों में तीन बार ब्रेक होगा, बढ़ती गर्मी और लू की वज़े से फेसला लिया गया, अरियाना के करनाल में, खबर है देनिक जागरन से इंटर्व्यू के दोरान पीम बोले, कि हमारे पास विक्षित भारत का विजन है, पीम ने का कि हमारे पास 10 सालों का ट्रेक रिकोर्ड हैं, और अगले 25 सालों के लिए भारत का विजन तयार कर रखा हैं, आने वाले 5 सालों का रोडमेप हैं, और 100 दिन का प्लान भी हैं, देनिक जागरन से खास वाचित के दोरान पीम ने एहम मुद्दों पर बा देख सकते हैं ज्यादा डीटेला, 60 प्रतिशत तक अनुदान दिया जाता हैं इस योजना में सरकार के द्वारा, और वहीं देखे बड़ी खबर लोगसबा चुनाओं खत्म होने तक तेलंगाना सरकार रायतु भरोसा योजना के ताथ भुगतान स्थगित करें, चुनाओ वन सेटलमेंट के लिए कस्टोडियन बेंकों के निवेश नियमू में बदलाओं किया हैं, और इन बदलाओं की ज़्यादा जानकरियां आप देख सकते स्क्रीन पर, वहीं RBI ने मार्जन फंडिंग की सीमा को भी 50 प्रतिशत से गटा कर 30 प्रतिशत कर दिया हैं, और भी ड भारत के निदेशक मंडल की बारवी बेचक मुंबई में आयोजित हुई, तीन नए अपरादी कानूनों पर पाच्छे करम की सुरुवात भी हुई, बी आरों ने देश के सीमा वर्थिक शेत्रों के साथ साथ मित्र देशों में भी सड़के बनाई, रक्षा सचीव की मार दोजार चोबीस में भाग ले रहा है, चलिए कुछ एजुकेशनल खबरे देखिए, बोड एक्जाम रिजल्ट से जुड़े अपडेट है, आज गोसित होंगे पश्यमंगाल हायर सेकंडरी के नतीजे, दोपहर तीन बजे, wbresults.nic.in portal पर चेक कर पाएंगे, अना और म कुलों में CCTV केमरे बढ़ाने के निर्देश भी जारी हुए, हिमाचल बोड के दसवी के रिजल्ट जारी हो चुके हैं, 74% स्टुडेंट पास हुए, 99.86% मार्क्स के साथ, रीदिमा बनी टोपर, टोप 10 में बरानम स्टुडेंट सामिल रहें, और देखिए, बीए अच्व को सिखाए जारें पढ़ाने के गुर्ण, एक्टिविटी बेस्ड बढ़ाई होगी, मतलब क्रियेटिव तरीके से बच्चों को में पढ़ाई जाए गया, पंजाब में है न, और CBSE ने भी जारी किया माक्स वेरिफिकेशन का सेड्यूल, अगर आप नंबर से संतुस्ट न नहीं हैं, तो आवेदन कर पाएंगे अपने माक्स को रिवेरिफाई करवाने के लिए, वह देखिए अब होगी, रिसार्च, इंटर्सिब, तकनीक, वेस्विक मांग के आधार पर मिलेगा प्रेशिक्षन, UGC की तरब से ये नया प्लान तयार किया गया, ओके और एजूक वीकल की लॉंचिंग पर खबर आ रही है, एक लाग से कम कीमत में आया नया EV स्कूटर, सिंगल चार्ज में 170 किलोमेटर का दावा कर रही ही कमपनी, आई वूमी की तरब से ये नया मोडल लॉंच किया गया, देख सकते हैं आप डीटेल, और इसकी बुकिंग 10 माई से ही सु अगर आप लेट नाइट मोबाइल फोन चलाते हैं, टीवी देखते हैं, नींद कम लेते हैं, तो आप अपनी सेहत को काफे नुक्सान पहुचा रहे हैं, क्यूंकि नींद की कमी का सीधा असर हमारे इम्यून सिस्टम को प्रभाइद करता हैं, जिससे हमारे सरीर में कई बी लेट नाइट काम करने की वज़़े से देर से सोने के मामले में चनने और गुरुग्राम हमारे देश में सबसे आ गया हैं, लेकिन भागदोर भड़ी जिन्दगी में दोस्तों जितना जरूरी काम करना हैं, उतना ही जरूरी आपकी सहत का अच्छा राना भी हैं, इसलिए पूरत पूर्टी से मिली शेडूल को मंजुरी है। गोरतपूर से यह यात्रा सुरू होने जारी है। और जारकन देवगर से भी बंगलूरू के लिए सीधी फ्लाइट एक जुन से सुरू हो जाएगी। इसरे से सटे बॉर्डर पर कबजा किया, एक लाख फिलिस्तिनियों को निकाला जाएगा। और खबर हैं पडूसी देश पाकिस्तान के फोजी अपसरूं पर बच्चों के योन सोसन का आरोप लगा, 100 बच्चों के 600 वीडियो सामने आये, हलांकि पाक सेना ने आरोपों को खा यार हुई, हलांकि ये स्पेस्क्राफ्ट में बेटी चुकी थी, लेकिन एन मोके पर मिशन को टाला गया, क्योंकि रोकेट में खराबी आई थी, बॉइंग ने कहा कि अगले लोंचिंग 10 माई को संबा हुए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इससे लाइक करना, शेर भी करना, DLS न्यूज चैनल को सस्क्राइब करके, बेल आइकोन जरूर तबा देना, रोजाना एसी इंफोर्मेटिव काम की खबरें देखते रहने के लिए, जय हिंद, जय भारत, वन दे मात्रम